अगर आपको कोई एक बात कहे कि चलो यार कुछ दिन के लिए घूमने चलते हैं, तो ये बात सुनते ना मन में बड़ी उमंग पैदा होती है। फिर आपके मन में विचार आता है यार मैं तो जॉब करता हूँ, अगर मैं पाँच सात दिन के लिए जाऊँगा तो हो सकता है छुट्टी मिल सके, लेकिन एक दो महीने तीन चार महीने के लिए जाना चाहूँ तो शायद मैं अपनी जॉब से हाथ धो बैठूंगा। यही बात बिजनेसमैन पर भी लागू होती है। बिजनेसमैन को जब कोई कहता है ना चलो घूमने चलते हैं, तो उमंग तो पैदा होती है, लेकिन तभी ध्यान आता है कि यार एक दो दिन की बात तो ठीक है, पाँच सात दिन अगर मैं कहीं गया तो मेरा बिजनेस बहुत अधिक सर्वाइव करेगा। और यही बात अगर एक दो महीने की हो, सोचो फिर तो पसीने छूट जाते हैं। क्यों? क्योंकि आपको वेकेशन पर जाना तो पसंद है, पर आपका बिजनेस ऑटोमेशन पर नहीं है, auto pilot सिस्टम पर नहीं है, जिसकी वजह से आपको लगता है कि ये तो मेरे लिए सबसे नामुमकिन काम है। आज हम बात करेंगे अपने बिजनेस को auto pilot सिस्टम पर कैसे लेकर आएं ताकि आप आराम से अपने वेकेशन मना सकें, या बिजनेस में हो या ना भी हो तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो हम बात करते हैं auto pilot सिस्टम के बारे में। और auto pilot सिस्टम को समझने के लिए ना सबसे पहले इसके मीनिंग को ही समझना बहुत ज़रूरी है कि बेसिकली auto pilot सिस्टम क्या है। ऑटो मीन्स ऑटोमेटिक, आपने ऐसा सिस्टम डेवलप किया है जो ऑटोमेटिकली है, और पायलट मतलब आप उसको ड्राइव कर रहे हैं ऑटोमेटिकली, और ऐसा सिस्टम ऑफ वर्क जो बहुत आसानी से आपके बिना भी चल सकता है। दुनिया के बड़े-बड़े सफल बिजनेसमैन जितने भी हुए ना, उन्होंने अपने बिजनेस को auto pilot सिस्टम पर ही डेवलप किया है। इसी वजह से उनके होने या ना होने के बाद भी वो कंपनी एज it is चलती रहती है। तो यहाँ समझने के लिए सबसे पहली बात क्या है, अगर आप अपने बिजनेस को auto pilot सिस्टम पर करना चाहते हैं तो उससे पहले अपने आप से आपको पूछने होंगे कुछ सवाल। और पहला सवाल क्या है कि आपकी लाइफ का गोल क्या है, आप अपनी लाइफ में अपने बिजनेस को लेकर कितने सीरियस हैं और किस तरह के गोल अचीव करना चाहते हैं। वो गोल कुछ भी हो सकता है। बहुत सारे लोगों का गोल है कि मैं दस बीस लाख रुपए का टर्नओवर कर लूँ, किसी का गोल है दस बीस करोड़ का टर्नओवर कर लूँ, कुछ लोगों का गोल है कि सौ दो सौ करोड़ का टर्नओवर कर लूँ। तो आपकी लाइफ का, आपके बिजनेस का गोल क्या है ये समझना। और गोल निर्धारित करने के बाद बहुत सारे लोग अपने गोल तो डिसाइड कर लेते हैं, लेकिन गोल डिसाइड करने के बाद ना उनका इंटेंट नहीं होता, उनकी इच्छा नहीं होती। आपके द्वारा निर्धारित गोलों को हासिल करने के लिए क्या आपका इंटेंट है? यदि आपका जवाब है यस, तो आपको काम करना होगा। उसका रूट क्या है, किस रूट को मैं फॉलो करूं ताकि मैं अपने उन लक्ष्यों को, उन ध्येयों को आसानी से हासिल कर सकूं। उसके लिए ज़रूरत है आपकी एक मजबूत इच्छा शक्ति की। और यदि मजबूत इच्छा शक्ति आपके मन में है तो आज मैं आपको बताऊंगा auto pilot सिस्टम अपने बिजनेस में कैसे इंप्लीमेंट करते हैं। अगर आप अपने बिजनेस में auto pilot सिस्टम इंप्लीमेंट करना चाहते हैं ना, तो इसके ये पांच ही स्टेप हैं। अगर आप इन पांच स्टेप्स को ठीक तरीके से समझते हैं तो आप अपने बिजनेस में auto pilot सिस्टम कर सकते हैं। और पहला स्टेप क्या है? प्रोसेस, कि हम अपने बिजनेस को प्रोसेस ओरिएंटेड बनाना है और उस प्रोसेस को किस तरह से हम सिस्टम में इंप्लीमेंट करें ये समझाना है। और उसके बाद कौन से लोग होंगे जो आपके उस प्रोसेस को सिस्टम के अंतर्गत समझेंगे, और उसके बाद आपको ये देखना है कि जो लोग आपके लिए काम कर रहे हैं आप उनको कैसे मॉनिटर करेंगे और मॉनिटर करने के बाद आपकी डायरेक्शंस क्या होंगी ताकि आप अपने लक्ष्यों को हासिल कर सकें। तो सबसे पहले बात करते हैं हम प्रोसेस के बारे में। तो प्रोसेस को समझने से पहले ना एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताता हूँ। बिजनेस में दो तरह के डिसीजन होते हैं, एक स्ट्रेटेजी बेस्ड डिसीजन और स्ट्रेटेजी अपने बिजनेस का डेवलप करना। ये वन टाइम काम होता है, ये एक बार हमें डिजाइन करनी होती है और अगर ज़रूरत पड़े तो समय समय पर इस पर चेंज करना होता है। लेकिन ऑपरेशंस ये एक रेगुलर काम है, इसको रेगुलरली आपको फॉलो करना है, मैनेज करना है, देखना है। अब बात करते हैं प्रोसेस की। तो ये बात आपको क्लियर है, स्ट्रेटेजी का मतलब एक बार अपनी स्ट्रेटेजी को डिज़ाइन करना है और उस स्ट्रेटेजी को इंप्लीमेंट करने के लिए रेगुलर आपको अपने ऑपरेशंस में काम करना है। तो बात करते हैं सबसे पहले प्रोसेस की कि क्या प्रोसेस हम अपनाएं जिससे हमारा बिजनेस ऑटोमेशन पर चला जाए। तो प्रोसेस की जब बात करते हैं ना, तो एक बिजनेस के दो अलग अलग पहलू हैं। वैसे पहलू तो कई सारे हैं, पर आज जिन पहलू की बात कर रहा हूं उनमें से एक पहलू है डिमांड से रिलेटेड और एक पहलू है सप्लाई से रिलेटेड। फाइन। डिमांड का मतलब जहां पर आपका कंज्यूमर आपके प्रोडक्ट या आपके सर्विसेज की डिमांड करता है, तो वहां के प्रोसेस डिज़ाइन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे आपकी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी क्या होगी, आपको ये पता होना चाहिए कि आपका राइट कंज्यूमर आपको कहाँ मिलेगा, उसका टेस्ट एंड प्रेफरेंस क्या है, उसका थॉट प्रोसेस क्या है। और राइट मार्केटिंग स्ट्रेटेजी से संबंधित बहुत सारे वीडियोज़ ऑलरेडी मेरे यूट्यूब चैनल पर, आप उसको ज़रूर देखें कि राइट मार्केटिंग स्ट्रेटेजी डिज़ाइन करते समय किन बातों को ध्यान रखना है। उसके अलावा आपने अच्छे से मार्केटिंग कर दी, बहुत सारी लीड्स आपके पास जनरेट हो गई, तो उसके फॉलोअप की स्ट्रेटेजी क्या होगी, किस तरह से आपकी सेल्स टीम, आपकी टेलीकॉलिंग की टीम आपके क्लाइंट्स को फॉलो करेगी ताकि फॉलोअप इतना बेहतर हो कि ज़्यादा से ज़्यादा कन्वर्जन ऑफ सेल हो। क्योंकि कन्वर्जन ऑफ सेल्स जितना ज़्यादा होगा उतना ही ज़्यादा आपका बिजनेस ग्रोथ पर जाएगा। तो ये डिमांड साइड का प्रोसेस है जिसको हमें फॉलो करना है, इसके बारे में भी हम डिटेल्ड बात करेंगे। उसके बाद सप्लाई साइड में क्या क्या आता है। सप्लाई साइड में सबसे इंपॉर्टेंट है कि वो लोग कहते हैं ना कि एक फार्मूला है, माय बायर शुड सेटिस्फाई, ये बहुत सारे लोग ऐसा मानते हैं, पर पूरा फार्मूला नहीं है। पूरा फार्मूला क्या कहता है, my buyer should satisfy and my supplier should satisfy. If both are satisfy then I can grow my business. मैं अपने बिजनेस को तभी ग्रो कर सकता हूं जब मेरे दोनों पहलू सेटिस्फाई हों। तो उसमें इसके लिए इंपॉर्टेंट क्या है, फाइनेंस। आपको अपने फाइनेंस को कैसे मैनेज करना है, कैसे अपने पेमेंट शेड्यूल को निर्धारित करना है, कैसे वेंडर से मटेरियल प्रोक्योर करना है और कैसे टाइमली उनको पेमेंट करनी है, इस बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहली चीज़ है परचेज। आपको ये पता होना चाहिए कि आपके प्रोडक्ट की कितनी डिमांड मार्केट में है, उसके अकॉर्डिंग कितना मटेरियल, रॉ मटेरियल आपको परचेज करना है और रॉ मटेरियल परचेज करने का राइट मेथड क्या होगा, इसको समझना बहुत ज़रूरी है। और उसके बाद में आपका प्रोडक्शन, आपने जो रॉ मटेरियल परचेज किया है उससे क्या मटेरियल आप प्रोड्यूस करते हैं और प्रोड्यूस मटेरियल जो फाइनल आपका प्रोडक्ट है वो कितना आपके पास स्टॉक में है, ताकि आप निरंतर डिमांड को पूरा कर सकें। तो प्रोसेस में इन सभी चीज़ों को देखना होता है। <coughs> प्रोसेस से संबंधित थोड़ी और बात हम आगे करते हैं कि प्रोसेस डिज़ाइन करते समय ना आपको ये देखना है कि आपके वेंडर्स का पेमेंट शेड्यूल क्या है। इसका मतलब आपके पास कितना मटेरियल स्टॉक में है और कितने समय पर डिमांड जनरेट होगी, ताकि आप अपना मटेरियल ठीक तरीके से स्टॉक कर पाएँ और ज़रूरत पड़ने पर डिमांड को फुलफिल कर पाएँ। लेकिन स्टॉक तभी आप मेंटेन कर पाएंगे जब आपका परचेज रूटीन बिल्कुल ठीक होगा। तो सही समय पर हमें कब कब परचेज करना है और परचेज बेहतर तब होगा जब आपका पेमेंट शेड्यूल ठीक होगा। तो सबसे पहले आपको अपने फाइनेंस को मैनेज करना है कि कितना परसेंट मटेरियल मुझे कब कब खरीदना है, इसकी डेट निर्धारित होनी चाहिए। जैसे हमारी कंपनी में हमें पता है कि पाँच टन स्टील हमेशा हमारे स्टॉक में रहती है, तो हमारे जो टीम के लोग हैं ना उनको पता है जैसे ही हमारा स्टॉक पाँच टन से घटना शुरू हो तभी हम नया ऑर्डर फीड कर देते हैं। और नया ऑर्डर फीड करने से पहले वो चेक कर लेते हैं कि फाइनेंस से बात कर लेते हैं कि सर कितना फंड हमारे पास अवेलेबल है ताकि नए स्टॉक की पेमेंट हम विद इन टेन डेज़ कर सकें, क्योंकि टेन डेज़ का क्रेडिट मिलता है हमें, वैसे क्रेडिट मिलता है फिफ्टीन डेज़ का, पर हम पेमेंट टेन डेज़ में करते हैं। तो मेरे जो वेंडर है उनको पता होता है कि माल हमेशा मुझे सही समय पर पेमेंट मिलेगी, तो मटेरियल डिस्पैच करने में और बेस्ट रेट देने में भी वो हमेशा हमारे साथ रहते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम इस प्रोसेस को डिज़ाइन करें। सप्लाई प्रोसेस जितना बेहतर होगा उतना अच्छे से आप प्रोड्यूस कर पाएंगे, और डिमांड प्रोसेस जितना आपका बेहतर होगा उतनी ज़्यादा आप सेल और ग्रोथ हासिल कर पाएंगे। उसके लिए इंपॉर्टेंट क्या है, राइट मार्केटिंग स्ट्रेटेजी, जितनी लीड जनरेट हो उसका फॉलोअप, फॉलोअप के बाद सेल कन्वर्जन, और ज़्यादा सेल कन्वर्जन जब आप करेंगे तो आपके बिजनेस की ग्रोथ बढ़ती चली जाएगी। फाइन। अब इंपॉर्टेंट बात है, आपने ये तो समझ लिया कि भाई प्रोसेस हमें कैसे करना है या प्रोसेस के क्या क्या स्टेप्स हैं जिनको हमें फॉलो करना है। प्रोसेस आपने डेवलप कर लिया, उसके बाद उस प्रोसेस को सिस्टम में इंप्लीमेंट करने के लिए आपको बहुत सारी चीज़ें डिज़ाइन करनी होगी, क्योंकि सिस्टम ही एक ऐसा मेथड होता है जहां पर एरर नहीं होती। आपने हर चीज़ के मैनुअल, हर चीज़ के सॉफ्टवेयर, उससे संबंधित इंस्ट्रक्शन, जो व्यक्ति उस काम को करेगा उससे संबंधित उसके राइट्स, उसकी पावर, सारी चीज़ें डिफाइन कर दी हैं। सिस्टम डेवलप करने का मतलब है कि आपने ऐसा तरीका बनाया है कि कोई भी व्यक्ति आने के बाद कुछ ही घंटे में उस काम को करने के तरीके को समझ जाए। ठीक उस तरह से जैसे आप देखेंगे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में अधिकारियों का तबादला निरंतर होता रहता है, लेकिन जैसी कोई नया अधिकारी वहाँ पर आता है वो तुरंत कुछ ही घंटे में पूरे काम के सिस्टम को समझ लेता है, क्योंकि वहाँ पर सिस्टम जो प्रोसेस बना हुआ है उसका पूरा सिस्टम, उसको कैसे यूज़ करना है, उससे रिलेटेड मैनुअल्स, क्या क्या काम करना है, क्या स्टेप्स होंगे, क्या तरीका होगा, मैनुअल्स या सॉफ्टवेयर बेस्ड है तो उससे रिलेटेड सॉफ्टवेयर, और सॉफ्टवेयर के साथ साथ उसको यूज़ करने के सारे इंस्ट्रक्शन। आप देखिए, आप कोई भी गैजेट खरीदते हैं, कोई भी इक्विपमेंट खरीदते हैं, व्हीकल खरीदते हैं, कोई भी चीज़ खरीदते हैं, आपको उसके साथ एक मैनुअल बुक मिलती है जिसमें सारे रूल, रेगुलेशन, तरीके, सिस्टम और प्रो एंड कॉन सब कुछ उसमें दिए होते हैं। तो ठीक उस तरह से अपने बिजनेस के जब मैनुअल सॉफ्टवेयर इंस्ट्रक्शंस को आप डेवलप करते हैं और उन इंस्ट्रक्शन को फॉलो करते हुए उस व्यक्ति के पास क्या राइट्स हैं, क्या उसके पास पावर्स हैं, ये डिफाइन करते हैं, तो आसानी से वो व्यक्ति आपके सिस्टम को समझता है और काम करना शुरू करता है। क्योंकि कोई भी सिस्टम केवल तभी काम करेगा जब आपके पास बेहतरीन लोग होंगे। और ये बेहतरीन लोग कौन होंगे? जो प्रॉपरली आपके सिस्टम के अकॉर्डिंग ट्रेंड होंगे, उनको उनके राइट्स, उनकी ड्यूटीज़, उनकी पावर्स डिफाइंड होंगी। अभी एक बहुत इंपॉर्टेंट बात लोगों के बारे में कही जाती है, चाहे आप बिजनेस को कितना भी auto pilot कर लें, काम तो फिर भी लोग ही करते हैं, है ना। और लोगों का एक प्रिंसिपल है, इसको 80-20 प्रिंसिपल कहते हैं। 80% लोग आपको सिर्फ 20% रिजल्ट देते हैं। आपकी ऑर्गेनाइजेशन में 80% लोग आपको केवल 20% रिजल्ट देते हैं, है ना। लेकिन वहीं दूसरी ओर आपकी ऑर्गेनाइजेशन के जो की एम्प्लॉई हैं वो 20% लोग आपको 80% रिजल्ट देते हैं। ये बहुत वेरीफाइड एग्जाम्पल है, वेरीफाइड फार्मूला है। इस फार्मूले में ये बताते हैं कि आपकी कंपनी में जो रिजल्ट देने वाले लोग हैं वो sales, marketing, promotion, follow up, मतलब जो आउटपुट लाने वाले लोग हैं, और बाकी सारे लोग जो उसको मैनेज करने वाले हैं, क्योंकि मैनेज करने का काम 20% है, 80% जो पावर है वो बिजनेस को जनरेट करने की है। अगर आप सारे instruction, manual, rights, power, rule and regulation सब कुछ डिफाइन करते हैं तो उसके दो फायदे आपको होने हैं। नंबर वन, जो ये 80% लोग हैं ये अपनी एफिशिएंसी को इम्प्रूव कर सकते हैं, क्योंकि इनको पता होगा कौन सा काम कब, कैसे, कितने समय पर करना है, वो सारे इंस्ट्रक्शन उनके पास होगी। और ये जो 20% लोग हैं ये ज़्यादा एफिशिएंटली काम करेंगे, क्योंकि इनको उनके मैनुअल के according right, rule, regulation, power सब कुछ पता है। इसीलिए जब आप अपना प्रोसेस डेवलप कर लें, काम करने का तरीका डेवलप कर लें, तो उसका सिस्टम ज़रूर डिज़ाइन करें, क्योंकि सिस्टम के अकॉर्डिंग ही लोग काम करते हैं। फाइन। आपने कई बार देखा कि एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूँ, बड़ा मज़ेदार एग्जाम्पल है। हो सकता है कई बार कोई अगर लेडी व्यूअर्स को देख रही तो बुरा मान जाए। जब आप अपने घर में मान लीजिए आपने दाल बनवाई है, फाइन, तो कई बार ऐसा देखा गया है कि आप हर 10 दिन में, 8-10 दिन में वो दाल का रिपीटेशन नंबर आ जाता है। तो किसी किसी दिन आप कहते हैं आज तो दाल बहुत स्वाद बनी है, है ना, आज तो दाल एवरेज बनी है, आज तो जो दाल बनी है वो थोड़ी सी फीकी पड़ गई है, मतलब उसका टेस्ट उस दिन जैसा नहीं है। क्यों? क्योंकि वो जो दाल बनाने के इंग्रेडिएंट हैं वो बिल्कुल सेम है, दाल बनाने का जो सिस्टम है वो बिल्कुल सेम है, बनाने वाला व्यक्ति वो बिल्कुल सेम है, लेकिन हर बार टेस्ट अलग क्यों आ रहा है? क्योंकि वहाँ पर कोई भी प्रोसेस नहीं बना हुआ है। उन्होंने अपने अंदाजे से चीज़ों को डालना शुरू किया और एक टेस्ट आया, उसको एक फार्मूले के रूप में समझ लिया। अनुभव के आधार पर जो लोग काम करते हैं ना, वहाँ पर वो टेस्ट बार बार डिफर करता है। लेकिन जो लोग प्रोसेस डिज़ाइन कर देते हैं, जैसे आप किसी रेस्टोरेंट में जाते हैं, आप एक दिन गए तब भी सेम टेस्ट, दूसरे दिन भी सेम टेस्ट, एक महीने बाद भी सेम टेस्ट और एक साल बाद भी सेम टेस्ट। इसका मतलब उन्होंने सारे प्रोसेस को डिफाइन कर दिया कि इतने किलो दाल में इतना नमक, इतनी चीनी, इतना ये सारे इंग्रेडिएंट डलेंगे, ताकि हर बार जो उसका टेस्ट एंड जो लुक है वो एक जैसा आए, है ना। तो ये एक इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि जितने भी सिस्टमेटिक तरीके से बने हुए आउटलेट्स हैं, बिजनेसेस हैं, उसमें हर काम को डिफाइन करने का एक तरीका है। जैसे आप कोक पीजिए तो आपको जो दो साल पहले कोक का टेस्ट था आज भी वही सेम मिलेगा। मैकडी का बर्गर खाइए तो वहाँ पर अलग अलग यूनिट होने के बाद भी अलग अलग बर्गर आता है, है ना। ऐसा होता है नहीं, अलग अलग यूनिट पे होने के बाद भी बर्गर का टेस्ट सेम आता है। क्यों? क्योंकि एक सिस्टम ओरिएंटेड प्रोसेस बना हुआ है जिसको लोग फॉलो करते हैं। लेकिन अगर आप एक व्यक्ति की जो लोकल दुकान है उसने अपनी दुकान का मेटल कभी कहीं सप्लाई किया, कभी कहीं सप्लाई किया, कभी कहीं सप्लाई किया, अलग अलग समय पर, तो वहाँ पर टेस्ट बदल जाता है, है ना। तो यहाँ बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप जो प्रोसेस सिस्टम बनाएं उस सिस्टम के अकॉर्डिंग लोग काम करें, ताकि उनकी एफिशिएंसी भी इंप्रूवमेंट हो और साथ साथ वो ज़्यादा सक्षम भी बनते चले जाएं। इसके अलावा इंपॉर्टेंट क्या है, आपने प्रोसेस डिज़ाइन कर दिया, आपने उस प्रोसेस का सिस्टम इंप्लीमेंट कर दिया, लोगों को वो डिफाइन कर दिया। अब इंपॉर्टेंट है आपके द्वारा जो लोग अपॉइंट किए गए हैं आप उनकी प्रॉपर मॉनिटरिंग करें। मॉनिटरिंग का मतलब है खाली देखने से नहीं होता है, मॉनिटरिंग का मतलब है कि आप ये मेजर करें कि वहाँ पर क्या क्या चल रहा है। जैसे सबसे पहले आपका कैसे आप आपके लोग आपके द्वारा दिए गए इंस्ट्रक्शन को मैनेज कर रहे हैं, कैसे उसको इंप्लीमेंट कर रहे हैं, उनके द्वारा इंप्लीमेंट की गई जो तरीके हैं उसमें से क्या आउटपुट निकल के आ रहा है। फाइन, मतलब मान लीजिए आपने टेलीकॉलर्स को डेटा दिया और वो मोस्ट इंपॉर्टेंट पीपल का डेटा आपने दिया है और वो लोगों की लीड है सौ और उनमें से जो रिजल्ट आ रहा है वो बीस परसेंट है। तो सबसे पहले आपको ये मैनेज करना है कि जो आपकी लीड्स हैं उसको राइट तरीका फॉलोअप क्या होना चाहिए, और उसके बाद मेजर करना है कि आपका सौ में से कितने परसेंट रिजल्ट कन्वर्ट हो रहा है, है ना। अगर मान लीजिए मैं कहता हूँ दस परसेंट कन्वर्ट हो रहा है, पंद्रह परसेंट कन्वर्ट हो रहा है, बीस परसेंट कन्वर्ट हो रहा है, तो आपका कन्वर्जन का एक रेशो आ गया कि दस पंद्रह बीस परसेंट आपकी लीड कन्वर्ट होती है। इसका मतलब अगर सौ में से मान लीजिए बीस लीड कन्वर्ट हो रही हैं तो अस्सी को फॉलो करने की जो स्ट्रेटेजी है उसको आपको करेक्ट करना होगा ताकि रेशो ऑफ कन्वर्जन ज़्यादा हो। तो मॉनिटरिंग करना बड़ा इंपॉर्टेंट है ताकि लोग उस काम को मैनेज कर सकें और जो जिस तरह से वो काम मैनेज कर रहे हैं उसको आप मेजर कर सकें, और मेजर करने के बाद जो वहाँ पर एरर्स रह गई हैं, जो तरीके में कमी रह गई, आप उसको करेक्ट कर सकें। ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। उसके बाद last and most important thing that is direction. अब डायरेक्शन क्या होगी, कहते नहीं किसी चीज़ को लेकर दिशा निर्देश अगर हमें देना है तो दिशा निर्देश देने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या हमें पता होना चाहिए, एज ए डायरेक्टर आप जो डायरेक्शन अपनी टीम को दे रहे हैं, अपने स्टाफ को दे रहे हैं, अपने मैनेजमेंट को दे रहे हैं, अपने प्रोडक्शन यूनिट को दे रहे हैं, अपने एडमिन डिपार्टमेंट को दे रहे हैं, उससे संबंधित पहले आपको पता होना चाहिए आपका विजन क्या है, किस उद्देश्य को हासिल करने के लिए आपने वो डायरेक्शन दी है, और उसके बाद इस डायरेक्शन को, इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए कंसिस्टेंसी से आपको प्रयास करना होगा। मैनेजमेंट टीम का काम होता है कंसिस्टेंसी से अपनी टीम को अपग्रेड करने पर काम करना, उनकी ट्रेनिंग्स पर काम करना, उनके क्वेश्चंस को सॉल्व करना और सही तरीके से प्रॉपर सिस्टम को मैनेज करना। इसीलिए बहुत सारे लोग प्राइवेट लिमिटेड कंपनी तो फॉर्म कर लेते हैं, पर वो काम एक सोल प्रोप्राइटर की तरह कर रहे होते हैं, एक वर्कर की तरह कर रहे होते हैं। जबकि जैसे ही वो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी फॉर्म करते हैं तो उनकी डेजिग्नेशन हो जाती है डायरेक्टर, और डायरेक्टर का मतलब निर्देशक, जिसका काम काम करना नहीं, जिसका काम निर्देश देना है। और आप निर्देश केवल तभी दे पाएंगे जब आपको आपकी राइट्स, आपकी ड्यूटीज़ पता होंगी, आपको आपके विज़न, आपके गोल पता होंगे, उन्हें प्राप्त करने की जो इच्छा, इंटेंट आपके अंदर है वो आपको पता होगी, तभी आप अपने लक्ष्यों को हासिल कर पाएंगे। फ्रेंड्स, अपने बिजनेस को ऑटोमेशन पर अगर आप लाना चाहते हैं तो ये तो एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो कि क्या-क्या हमें करना चाहिए। इसके लिए हम डिटेल्ड कोर्स बनाते हैं और उस कोर्स में आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपके बिजनेस को डेवलप करने में आपकी हेल्प करते हैं। यदि आपके मन में बिजनेस ऑटोमेशन से रिलेटेड कोई भी प्रश्न है तो वो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। साथ ही साथ कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो, क्योंकि हम बहुत सारे रेगुलर बिजनेस वीडियोस बना रहे हैं जो आपके बिजनेस में एक भी आइडिया अगर टर्निंग पॉइंट आपकी लाइफ में ला सकता है तो आपको नए ट्रैक पर ले जा सकता है। और इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। जैसे नई वीडियो आए तुरंत चीज़ों को सीखें, समझें और अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आप सभी के सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।